तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं SBI plot loan के बारे में। तो एसबीआई में जो plot loan की स्कीम चलती है जिसका नाम है SBI reality home loan. अगर आपको कोई जो है plot के लिए जमीन खरीदनी है और उसमें कंस्ट्रक्शन कराना है तो उसके लिए आप जो है SBI reality home loan से लोन ले सकते हो। अब इसमें एक कंडीशन ये रहती है कि आपको लोन लेने, जब आपका लोन अप्रूव हो जाएगा उसके बाद पाँच साल के अंदर जो है आपको अपने जो आपने ज़मीन खरीदी होगी उस पर कंस्ट्रक्शन कराना ज़रूरी होता है। जो यहाँ पे आपको बताया गया the construction of house should take place within five years from date the loan has been sanction. तो ये यहाँ पे जो है यहाँ पे इसकी जो है मेन शर्त रहती है और मैक्सिमम जो है पंद्रह करोड़ तक का जो है लोन ले सकते हो आप इस स्कीम से, वो भी दस सालों के लिए। अब यहाँ पे देख लेते हैं रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको क्या ऑफर किया जाएगा, प्रोसेसिंग फीस क्या लगेगी। तो यहाँ पर रेट ऑफ इंटरेस्ट देख सकते हो वही लगेगा जो आपका यहाँ पे सिंपल होम लोन में चलता है। तो अगर आपका साढ़े सात सौ से ऊपर सिविल स्कोर है एट पॉइंट सिक्स जीरो पे स्टार्टिंग होगी, क्योंकि यहाँ पे अभी फेस्टिवल ऑफर चल रहा है जो कि आपका इकतीस दिसंबर दो हज़ार तेईस तक जो है वैलिड रहेगा। सात सौ सात सौ उनचास के बीच में क्रेडिट स्कोर है एट पॉइंट सेवन जीरो, छह सौ पचास से छह सौ निन्यानवे नाइन पॉइंट फोर फाइव, पाँच सौ पचास से छह सौ उनचास है नाइन पॉइंट सिक्स फाइव। और अगर आप फर्स्ट टाइम कोई लोन ले रहे हो, कोई भी सिविल स्कोर नहीं है, तो एट पॉइंट सेवन जीरो से स्टार्टिंग यहाँ पे होती है plot loan की। और यहाँ पे जो वुमेन्स बोरोवर है उनके लिए जो है रेट ऑफ इंटरेस्ट में कंसेशन भी प्रोवाइड किया जाता है। प्रोसेसिंग फीस देख लेते हैं कितनी लगती है। तो प्रोसेसिंग फीस जैसे कि आप ये देख सकते हो रियलिटी होम लोन में पॉइंट थ्री फाइव परसेंट लगती है आपके लोन अमाउंट का, जो कि मिनिमम दो हजार रुपए होगी और मैक्सिमम दस हजार रुपए तक आपकी लग सकती है। अब यहाँ पे देख लेते हैं आपको क्या फीचर्स और बेनिफिट देखने को मिलेंगे। तो फीचर देख सकते हो, लो इंटरेस्ट रेट है जो इस समय मिनिमम चल रहा है, लो प्रोसेसिंग फीस, काफी कम प्रोसेसिंग फीस यहाँ पे लग रही है, कोई भी हिडन चार्जेस नहीं है, कोई भी प्री पेमेंट पेनाल्टी नहीं है। अगर आप टाइम से पहले अपने लोन को चुका देते हो उसके आपके कोई चार्जेस एक्स्ट्रा नहीं लिए जाएंगे। मैक्सिमम दस साल के लिए आप यहाँ पे लोन ले सकते हो। और जैसे कि बताया इंटरेस्ट में कंसेशन प्रोवाइड किया जाएगा फॉर वुमेन्स बोरोवर। एलिजिबिलिटी देख सकते हो, रेजिडेंट इंडियन अप्लाई कर सकते हैं, अठारह से पैंसठ साल के बीच में एज होनी चाहिए। मैक्सिमम जो है लोन टेन्योर आप दस साल के लिए ले सकते हो। डॉक्यूमेंट देख लेते हैं क्या क्या रिक्वायर होते हैं यहाँ से plot loan लेने के लिए। तो एम्प्लॉय आइडेंटिटी कार्ड देना पड़ेगा, कंप्लीट लोन एप्लीकेशन जो फॉर्म होगा वो आपको भर के देना पड़ेगा, उसके साथ तीन passport size photo, proof of identity जिसमें आप voter ID card, passport, driving licence दे सकते हो, प्रूफ ऑफ रेजिडेंस में आप अपना कोई भी बिल वगैरह दे सकते हो, प्रूफ ऑफ बिजनेस एड्रेस जो है दिखाना पड़ेगा जो कि नॉन सैलरीड इंडिविजुअल के लिए होगा। उसके अलावा जो है आपको bank account statement last six month का दिखाना पड़ेगा, सिग्नेचर आइडेंटिफिकेशन जो है दिखाना पड़ेगा, आपके जो पर्सनल एसेट और लायबिलिटी है उसका स्टेटमेंट आपको दिखाना पड़ेगा। उसके अलावा जो आप गारंटर रखोगे उसका भी जो है पर्सनल एसेट और लायबिलिटी स्टेटमेंट दिखाना पड़ेगा, दो passport size photo, proof of identity, proof of residence, business proof, उसके अलावा सिग्नेचर आइडेंटिफिकेशन, उसके अलावा कुछ जो है एडिशनल डॉक्यूमेंट रिक्वायर होंगे सैलरी के लिए जो कि जो कि आपके इनकम प्रूफ के डॉक्यूमेंट होंगे। तो आप यहाँ पे सैलरी स्लिप दिखा सकते हो या सैलरी सर्टिफिकेट भी दिखा सकते हो। उसके अलावा टीडीएस सर्टिफिकेट हो गया, फॉर्म सिक्सटीन हो गया या IT return हो गया लास्ट टू ईयर का, वो आपको दिखा सकते हो। इसके अलावा जो सेल्फ एम्प्लॉयड प्रोफेशनल होंगे, नॉन प्रोफेशनल और IT assistant होंगे, तो उनको जो है आरटी रिटर्न आपको दिखाना पड़ेगा। फिर यहाँ पे आपको फोटो कॉपी ऑफ चालान जो है एडवांस इनकम टैक्स के जो है यहाँ पे दिखाना पड़ेंगे। ये देखिए कुछ डॉक्यूमेंट यहाँ पे रिक्वायर होते हैं अगर आपको एसबीआई से प्लॉट लोन लेना है और मैक्सिमम 10 साल के लिए लोन ले सकते हो, वही 15 करोड़ तक का। तो ऐसे ही और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और हमें आप कमेंट करके बता सकते हो कि आगे आप किस लोन के बारे में हमसे जानना चाहते हो। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।